हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की video में भारत के 5 डरावने रेलवे स्टेशन के बारे में बात करेंगे, जहां शाम होते ही आत्माओं के चीखने की आवाज़ें आती हैं। देश के हजारों रेलवे स्टेशन मौजूद हैं जहां हर रोज यात्री सफर करते हैं। हालांकि इनमें से कुछ स्टेशन ऐसे भी हैं जिन्हें भूतिया रेलवे स्टेशन कह सकते हैं। वहां मौजूद लोगों का कहना है कि रात को अंदर से कई तरह की अलग-अलग डरावनी आवाज़ें आती हैं। भारतीय रेल विश्व का चौथा और एशिया का दूसरा सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। यहाँ हजारों रेलवे स्टेशन हैं। इन स्टेशनों में करोड़ों रेल यात्री सफर करते हैं। हालांकि इनमें से कुछ रेलवे स्टेशन ऐसे भी हैं जिन्हें हम भूतिया रेलवे स्टेशन कह सकते हैं। यहाँ शाम के बाद कोई भी व्यक्ति गुजरने से डरता है। कहा यह भी जाता है कि कुछ कुछ स्टेशनों पर रात के समय आत्माओं के चिल्लाने की आवाजें भी आती हैं। ऐसे में हम आपको आज कुछ ऐसे ही डरावने और भूतिया रेलवे स्टेशन के बारे में बताने जा रहे हैं, तो सुनिए इनकी चौंकाने वाली कहानियां। Number one, Barog railway station, Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के सोलन जिले में स्थित बड़ोग रेलवे स्टेशन डरावने स्टेशनों में से एक है। कालका शिमला रेल रूट में गुजरने वाला ये स्टेशन प्राकृतिक सौंदर्य से भरा हुआ है। यहाँ का नज़ारा दिन के समय में जहाँ आपका दिल जीत लेगा, वहीं रात के समय में यहाँ भूत दिखाई देते हैं। कहा जाता है कि बड़ोग सुरंग का निर्माण एक ब्रिटिश इंजीनियर कर्नल बड़ोग ने किया था। कहा जाता है कि इंजीनियर कर्नल बड़ोग ने सुरंग के किनारे टहलते हुए आत्महत्या कर ली थी। स्थानीय निवासियों का मानना है कि कर्नल बड़ोग की आत्मा अभी भी इस सुरंग में रहती है। Number two, Chittoor station, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh के चित्तूर रेलवे स्टेशन के आसपास मौजूद निवासियों का मानना था कि यह स्टेशन अपनी कहानियों के कारण भूतिया है। हरि सिंह नामक सीआरपीएफ का एक अधिकारी चित्तूर रेलवे स्टेशन पर उतरा था, जहां आरपीएफ कर्मियों और टीटीआई की ओर से उस पर हमला किया गया, जिसमें उसकी मौत हो गई। तभी से यह माना जा रहा है कि इस अफसर की आत्मा इंसाफ की तलाश में है। Number three, Naini station, Uttar Pradesh. UP राज्य का नैनी स्टेशन नैनी जेल के पास बना है। यह वही जेल है जहां कई स्वतंत्रता सेनानियों को प्रताड़ित किया गया और अंत में उनकी मृत्यु हो गई। यही कारण है कि लोगों का मानना है कि मृतकों की आत्माएं रात में स्टेशन के आसपास रास्ते में घूमती हैं। Number four, Ludhiana station, Punjab. Punjab का लुधियाना स्टेशन का एक कमरा जहां सुभाष नाम के एक रिजर्वेशन काउंटर के अधिकारी की मौत हुई, उसे भूतिया माना जाता है। वह आदमी अपनी नौकरी से इतना प्यार करता था कि उसकी आत्मा अभी भी कमरे के अंदर दुबकी हुई है। जब कोई व्यक्ति उस रिजर्वेशन काउंटर पर बैठना चाहता है तो आत्मा किसी को बैठने नहीं देती। Number five, MG road metro station, Delhi. Gurugram के इस मेट्रो स्टेशन पर भी लोग paranormal एक्टिविटीज को महसूस करने की बात करते हैं। इस बारे में कहा जाता है कि कुछ साल पहले यहाँ एक महिला की मौत हुई थी। लोगों का मानना है कि वह अब भी यहाँ भटकती है। हालांकि इन सब बातों में विज्ञान कहीं से शामिल नहीं है। ऐसे में इन paranormal एक्टिविटीज को पूरी तरह से सही मानना उचित नहीं होगा। इन सभी बातों को आप लोगों की कहानी भी मान सकते हैं और सफर का बेखौफ आनंद ले सकते हैं। सो गाइस, ये थे भारत के 5 ऐसे रेलवे स्टेशन जहां पर लोगों ने paranormal एक्टिविटीज को महसूस किया है। सो गाइस, अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को एक लाइक और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।